नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि अच्छे होंगे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज फिर से आ गई हूँ आपके लिए कुछ ऐसी अमेजिंग सी kitchen tips and tricks लेके, जिससे डेली के काम करना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा आपके लिए और बहुत सारी बचत भी कर पाओगे। तो कुछ ऐसे ही जुगाड़ लेकर फिर से मैं हाजिर हो चुका हूँ। तो दोस्तों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो ज्वाइन ज़रूर कीजिएगा और कहाँ से देख रहे हैं आप हमारे वीडियो को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कौन सी ट्रिक आपके लायक है ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देर न करते हुए फ्रेंड वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं आज की पहली tips.
tips है फ्रेंड्स वो है देखिए इस तरीके से बॉबिन केस से रिलेटेड। अक्सर आपने देखा होगा कि बॉबिन केस जो होते हैं ना अक्सर गुम हो जाते हैं, क्योंकि अगर आप एक बार कहीं गलती से भी लुढ़क जाए ना तो ये कहाँ गुम हो जाती है, कहाँ लुढ़क के घुस जाती है ना पता ही नहीं चलता है। ऐसे भी अकेले रहने से ये पता ही नहीं चलता कहाँ मिलेगा। तो चलिए इसके लिए बहुत ही आसान सा ट्रिक मैं शेयर कर रही हूँ, जिससे आपके जो है ना बॉबिन केस कभी भी घूमेंगे नहीं, जब चाहे आपको उसी जगह पे मिलेगा। तो हमने यहाँ पे देखिए एक लिया है रबड़, और रबड़ को जो है ना आपको इस तरीके से इसमें सिक्योर करना है। ये देखिए इस तरीके से दोनों तरफ से आपको निकाल लेना है, ये कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब क्या करना है दोस्तों, हमें लेना है एक धागा, क्योंकि धागा की में ही ज़रूरत पड़ती है इसकी। तो आप जो है ना इस तरीके से बॉबिन रील, रील को जो है ना आप इसमें सिक्योर करके रखिए, ठीक है। अब ये देखिए, अब इस तरीके से आपको पता रहेगा कि आपके जो है ना बॉबिन रील कहाँ है, और आपको जो है ना खोजने में ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होगी। और कभी गलती से गिर भी जाती है ना तो ये ज़्यादा लुढ़केगी नहीं, एक ही जगह पे इस तरीके से पड़ी रहेगी। तो होप करती हूँ ये ट्रिक आपको पसंद आया हो। पसंद आए तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगली जो tips है फ्रेंड्स वो है देखिए इस तरीके से क्रीम से रिलेटेड या फिर फेस वॉश होता है ना, अगर आप कहीं ट्रैवल पे जा रहे हो और अगर आप इसे अच्छे से कैरी करके ना ले जाओ ना तो एक क्या होता है ना पूरे के पूरे लीक हो जाती है, और ये जो है आपके सारे कपड़े भी गंदे करते हैं, कप बैग भी गंदे होते हैं, और ये आपका क्रीम भी वेस्ट होता है। तो इसे सेव करके कैसे ले जाते हो ट्रैवल पे, तो हमने देखिए यहाँ पे एक ले लिया है इस तरीके से कैरी बैग। इस तरीके से प्लास्टिक ले लीजिए, पतले वाले लीजिएगा, ज़्यादा मोटे वाले हमें नहीं चाहिए होगा। तो आपको करना क्या है, देखिए किस तरीके से आप इसकी पैकिंग कर सकते हो, ठीक है। तो आपको जो है ना इसके ढक्कन को खोल देना है, ठीक है। और इस तरीके से आपको इसे अंदर की ओर रख लेना है। उसके बाद जो है ना आपको इस तरीके से इसके ऊपर ढक्कन लगा देना है। अब देखिए बिल्कुल भी आपके जो है ना लीक नहीं होंगी, और ये बहुत ही अच्छे से सिक्योर भी होगी है, कवर भी हो चुकी है। अगर गिरती भी है तो इसके अंदर ही रहती है। तो होप करती हूँ ट्रिक आपको पसंद आया हो। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, इसे ट्राई भी ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि गर्मियाँ शुरू होने वाली है और एग्ज़ाम भी ख़त्म हो चुके हैं बच्चों के, तो लोग इधर उधर जाते ही हैं ट्रैवल पे। तो आपको ये तरीका आपको बहुत ज़्यादा काम आ सकता है। अच्छा दोस्तों, वैसलीन का यूज़ तो हम लोग अक्सर अपने स्किन पे लगाने में करते हैं। इसका जो है ना इससे हमारे स्किन अच्छे हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं। चलिए आज इसका बहुत ही अच्छा सा यूज बताने वाले, जो कि आपको कभी-कभी इमरजेंसी में काम आ सकती है। तो करना क्या है, देखिए हमने ले लिया यहाँ पे दिया, ठीक है। अब दिया में जो है ना इस तरीके से हमें वैसलीन को रख देना है, ये कुछ इस तरीके से देखिए। अब हम ले लेंगे एक पेपर, ये देखिए पेपर का एक छोटा सा टुकड़ा लेना है आपको, और इस तरीके से इसे एक रोल करते हुए एक बाती की तरह हमें तैयार कर लेना है। ये देखिए हमने इस तरीके से बाती, ये देखिए एक्स्ट्रा जो है हमें इसे कट कर लेना है। देखिए इस तरीके से हमें पतली सी बाती की तरह हमने तैयार कर लिया है और इसे आप छोटी भी रख सकते हो। अब हम देखिए इस तरीके से इसे फिक्स कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब दोस्तों इसका यूज हम करेंगे एक दिया की तरह। अक्सर होता है ना कि गर्मियों में कभी लाइट चली जाती है रात में, तो अगर कैंडल भी ख़त्म हो चुका है, कुछ नहीं मिल रहा ना, तो आप ये जुगाड़ करके देखना, बहुत ही ज़्यादा देर तक जलती रहती है और बहुत ही अच्छे से बिल्कुल दिए की जैसे जलती है। तो होप करती हूँ दोस्तों ये तरीका आपको अगर पता होना तो बहुत ज़्यादा काम आ सकता है। और कैसा लगा ये ट्रिक हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। काफ़ी ज़्यादा रोशनी देती है और काफ़ी देर तक ही चलती रहती है। तो आइडिया पसंद आया हो तो दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा और ऐसी ज़रूरत पड़े तो हमें जानकारी पता होना तो हमारा काम काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। अगली जो tips है फ्रेंड्स वो है, देखिए काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, तो मैंने सोचा आपके साथ ही इसका लाइव रिजल्ट देखते हैं। तो आपने देखा होगा कि कपड़ों पे जो है ना तेल गिरने से कैसे जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं इसके दाग और कोई टेंशन ही नहीं होता है। तो हमने देखिए वाइट कपड़े लिए हैं और ये कॉटन के कपड़े हैं। इसे अच्छे से देखिए इस पर सरसों के तेल भी गिरा दी हूँ मैं, ताकि आपको मैं अच्छे से दिखा सकूँ। तो इसे कैसे रिमूव करना है वही मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो ये देखिए इस तरीके से दाग लग जाते हैं ना तेल के, तो इसे कैसे छुड़ा सकते हैं। तो इसका प्रोसेस क्या है इसे हटाने का, तो इस देखिए तेल के दाग पे जो है ना आपको इस तरह से टेलकम पाउडर छिड़क देना है, ये कुछ इस तरीके से अच्छी खासी मात्रा में ले लीजिए, इस पर इस तरीके से आपको लगा देना, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर जो है ना एक और कपड़ा रखना इस तरीके से, ठीक है। आपको इस तरीके से रख देना है और प्रेस ले लेना आपको, गर्म प्रेस जो है ना पूरी तरीके से गर्म होना चाहिए, ठीक है। और इस तरीके से आपको चलाना है थोड़ी देर के लिए, ये देखिए। तो दोस्तों देखिए लगभग दो मिनट हो चुके हैं, मैंने इसे प्रेस करते ही जा रही हूँ। अब चलिए इसे मैं हटा करके दिखाती हूँ आपको। प्रेस को सबसे पहले बंद करके हटा लेते हैं ताकि कोई दिक्कत ना हो। अब चलिए आपके सामने इसे हटा हटा करके देखते हैं कि क्या ये काम करता है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे हटाने के लिए इस तरीके से यूज कर रही हूँ। पाउडर को हटा करके देखते हैं कि काम करता है कि नहीं। तो फ्रेंड्स ये काम तो करता है, हंड्रेड परसेंट वर्क करती है। ये देखिए अगर आप इसे पानी से धुल देते हो तो यहाँ पे जितने भी तेल के दाग लगे थे वो सारे के सारे ख़त्म हो चुके हैं। ये जो पाउडर है ना सैंडल वाले, उसी का कलर रह चुका है और तेल सारे ख़त्म हो चुके हैं। तो होप करती हूँ ये तरीका आपको पसंद है। अगर आपके भी कपड़ों पे महंगे महंगे जो साड़ियाँ होती है या फिर कपड़ों पे लग जाते हैं ना, तो आप इस ट्रिक से तेल को, निशान को छुड़ा सकते हो।
ये tips है फ्रेंड्स वो है देखिए इस तरह से अंगूर से ले जब भी आप मार्केट से अंगूर लाते हैं ना, आपने आजकल देख रहा होगा कि बहुत से लोगों को ये चीज़ें जो है ना वायरल हो रही है कि अंगूर खाने से उनके गले में खराश हो रही है, प्रॉब्लम हो रही है और उन्हें डॉक्टर के पास जाना जाना पड़ रहा है और कैंसर का कैंसर का भी खतरा बना हुआ है। तो आप क्या कर सकते हो, जब भी आप मार्केट से अंगूर लाते हैं ना तो इसे डायरेक्ट खाने की तो गलती कभी मत कीजिएगा। इसके पहले आपको छोटी सी एक प्रोसेस करनी है। तो सबसे पहले आप जितने भी अंगूर है ना उस ले उसको ले लेना है और चाहे तो आप हल्का गुनगुना पानी ले सकते हो या फिर नॉर्मली टैप वाटर भी ले सकते हो, ठीक है। अब इस तरीके से आपको डालने के बाद इसमें जो है ना आपको एक चम्मच के करीब नमक डाल दीजिए और एक कप के एक ढक्कन के करीब आप इसमें विनेगर डाल दीजिए। ये देखिए इस तरीके से डाल करके आपको 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही पानी में इसे छोड़ देना है। नमक और विनेगर को अच्छे से पानी में घुल दीजिए और इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही पानी में डुबो करके रख दीजिए। जितने भी अंगूर हैं ना वो सारे पानी में अच्छे से डूबने चाहिए। अब इस पर जितने भी केमिकल लगे होंगे इसे पकाने में या फिर इसे सेव करने में, सुरक्षित रखने में, वो सारे जो है ना पानी में रहने से ये धुल जाएंगे। और अब जब भी इसके बाद आप खाते हो ना तो आपको कोई दिक्कत नहीं होती, कोई बीमारियों का खतरा नहीं रहेगा। तो जब भी आप अंगूर खाते हो इस प्रोसेस को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। ऐसे तो डायरेक्ट बच्चों को तो बिल्कुल मत दीजिएगा। होप करते हैं दोस्तों ये तरीका आपको पसंद आया हो। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगली जो tips है फ्रेंड्स वो है देखिए नींबू से रिलेटेड। अभी जो है ना गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी है तो गर्मियों में जो है ना कुछ सब्जियाँ महंगा हो ना हो नींबू ज़रूर महंगी हो जाती है, क्योंकि नींबू जो है ना गर्मियों में काफ़ी ज़्यादा राहत का काम करता है और बहुत ज़्यादा यूज में आने लगती है। अगर आपको कहीं मार्केट में सस्ती मिल जाए और बहुत सारे ले आते हो तब आप इसे कैसे सेव करके रख सकते हो, और आपके पास फ्रिज भी नहीं है ना तब भी आप बड़े ही आराम से एक सप्ताह से पंद्रह दिनों तक आप इसका यूज ले सकते हो। तो हमने देखिए यहाँ पे ले लिया है पानी। पानी वही लेना है, आरओ का पानी लीजिए, बिल्कुल जो पीते हैं ना ड्रिंकिंग वाटर वही आपको लेना है, टैप वाला नहीं लेना है। इस तरह से कांच के जार ले लीजिए या फिर जार नहीं है तो आप यहाँ पे गिलास का भी यूज कर सकते हो। अब जितने भी नींबू है ना आप सबको इस तरीके से डिप करके रख दीजिए। आपके नींबू जो है ना बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, ना ही सूखेंगे ना ही ये गलेंगे, बहुत ही अच्छे से सेफ रहेंगे जब तक चाहे आप इस तरीके से रख सकते हैं। आपने देखा होगा ठेले वाले के पास कि वो नींबू को ना इसी तरीके से रखते हैं, क्योंकि दिन भर तो उनके पास फ्रिज नहीं होती है। और देखा होगा बहुत सारे गिलास में इस तरीके से नींबू को सजा करके रखते हैं, तो सजाने के लिए नहीं, नींबू को सेव करने के लिए यानी कि तरोताज़ा रखने के लिए इस तरीके से रखे रहते हैं। तो आप भी अपने घरों में डायरेक्ट इस तरीके से रखिए और आपको जो है ना फ्रिज की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आइडिया पसंद है दोस्तों तो लाइक ज़रूर कर दीजिए।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज के सारे ही tips and tricks आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे पहली बार है तो ज्वाइन कीजिएगा और हमसे ऐसे ही जुड़े रहिएगा ऐसी अच्छी tips and tricks देखने के लिए। तो तब तक के लिए बाय, टेक केयर। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।